जब दोनों सेनाएं कुरुक्षेत्र में इकट्ठी हुई थी तो अर्जुन ने कहा था कि मुझे दोनों सेनाओं के बीच ले चलिए, तो भगवान ने रथ, अर्जुन का रथ इस पेड़ के नीचे खड़ा कर दिया था।
जी, नमस्कार साथियों, मेरा नाम है वीरेंद्र सिंह जाट और आप देखना शुरू कर चुके हैं Indian Desi Traveller, जहां पर भगवान श्री कृष्ण ने गीता का उपदेश दिया था। आज मैं लेकर आया हूं आपको हरियाणा के कुरुक्षेत्र के उसी स्थान पर जहां पर भगवान श्री कृष्ण ने अर्जुन को गीता का ज्ञान कराया था, यानी सृष्टि को ही गीता का ज्ञान कराया था। तो चलिए आइए मेरे साथ बने रहिएगा, मैं आपको वो स्थान भी बताऊंगा जहां पर पाँच हजार साल पुराना वट वृक्ष आज भी मौजूद है। वीडियो अंत तक ज़रूर देखिएगा। व्यर्थ किससे डरते हो, कौन तुम्हें मार सकता है? आत्मा न कभी पैदा होती है न कभी मरती है। तुम्हारा क्या गया जो तुमने खो दिया, जो लिया यहीं से लिया और जो दिया यहीं पर दिया। जो आज तुम्हारा है कल किसी और का था और परसों किसी और का होगा। अपना पराया मेरा तेरा सब भेदभाव मन से हटा दो। यह शरीर अग्नि, आकाश, वायु और पृथ्वी जल से मिलकर बना है और अंत में इसी में मिल जाएगा। अपने आप को ईश्वर को समर्पित कर दो, यही एक उत्तम सहारा है। यही कुछ ऐसे शब्द थे जो भगवान श्री कृष्ण ने यहीं पर दिए थे। यानी आप मेरे पीछे देख सकते हैं गीता उपदेश स्थली jyotisar, यही वो मध्य स्थान है जहां एक तरफ पांडवों की सेना थी और एक तरफ कौरवों की। यहाँ पर बीच में भगवान श्री कृष्ण ने खड़े होकर गीता का उपदेश दिया था। साथियों, हमारे साथ मौजूद हैं पुष्पेंद्र जी शर्मा, जो प्रॉपर यहीं के हैं। ये हमें पूरे ही jyotisar में मौजूद मंदिरों की सारी जानकारी बताएंगे। सर, आ, सबसे पहले आपके बारे में कुछ जानकारी दीजिए और फिर यहाँ के बारे में सारी जानकारी विस्तार से हमें बताइए।
मैं पुष्पेंद्र शर्मा गांव jyotisar से हूँ।
जी।
ये गांव काफ़ी बड़ा है और लगभग दस हज़ार आबादी वाला गांव है और ये गांव इसी मंदिर के नाम से है jyotisar, यानी कि ज्ञान का सरोवर। हम खड़े हैं jyotisar तीर्थ पर। आप देख सकते हो ये जो वट वृक्ष है ना, ये देखने में छोटा इसलिए लगता है क्योंकि जब मुग़लों का राज था तो मुग़लों ने इसको कटवा दिया गया था, लेकिन इस पेड़ पर भगवान की असीम कृपा है, ये पेड़ फिर उगा है।
जी,
ये देखिए लिखा है अक्षय वट वृक्ष, जिसका कभी क्षय न हो।
जी,
ये इसका नाम है अक्षय वट वृक्ष, जिसका कभी क्षय न हो। ये पेड़ अमर है क्योंकि भगवान श्री कृष्ण ने गीता का जो उपदेश दिया था ना, वो इसी पेड़ के नीचे दिया था।
जी,
आइए हम आपको विस्तार से दिखाएंगे कि ये पेड़ कितना पुराना है।
जब दोनों सेनाएं कुरुक्षेत्र में इकट्ठी हुई थी तो अर्जुन ने कहा था कि मुझे दोनों सेनाओं के बीच ले चलिए।
जी।
तो भगवान ने रथ, अर्जुन का रथ इस पेड़ के नीचे खड़ा कर दिए था और अर्जुन ने यहाँ पर हथियार घेर दिए थे, चाहे मुझे स्वर्ग का राज ही क्यों ना मिले, मैं युद्ध नहीं करूँगा, और रथ के पिछले भाग में बैठ गया था। तो आप ये देख सकते हो जो ये रथ बना हुआ है, ये आदि गुरु शंकराचार्य के शिष्य ने बनवाया था उन्नीस सौ अड़सठ में, नाइनटीन सिक्सटी सेवन में।
जी।
तो ये उसी मुद्रा में बनाया गया कि अर्जुन पीछे बैठे हाथ जोड़ रहे हैं और कृष्ण जी समझा रहे हैं और अर्जुन जी कह रहे हैं कि मुझे चाहे स्वर्ग का राज ही क्यों ना मिले, मैं युद्ध नहीं करूंगा। तो इस पेड़ के नीचे भगवान ने अर्जुन का रथ खड़ा कर दिया था और अर्जुन ने यहाँ पर हथियार घेर दिए थे। तो भगवान ने फिर यहाँ पर अपनी विभूतियाँ बताई और लास्ट में विराट रूप के दर्शन दिए और कहा, मारो ना मारो पार्थ, मारे यहाँ सब जाएंगे। तो यहीं से फिर महाभारत का युद्ध लड़ने के लिए अर्जुन तत्पर तैयार हुआ और यहाँ से जो युद्ध लड़ा गया था वो अड़तालीस कोस यानी कि एक सौ छप्पन किलोमीटर का जो एरिया है उसमें युद्ध लड़ा गया था। ये हमारा गांव jyotisar है, इसके ही साथ में नदी बहती है सरस्वती नदी, उसके दक्षिण किनारे पर युद्ध लड़ा गया था जो कि अड़तालीस कोस एक सौ छप्पन यहाँ से सौ किलोमीटर जींद है, डिस्ट्रिक्ट जींद है, और ये पांच डिस्ट्रिक्ट इसके अंदर आते हैं, करनाल, कुरुक्षेत्र, पानीपत और कैथल और जींद, पांच डिस्ट्रिक्ट है।
जी। जी।
एक सौ छप्पन किलोमीटर का जो एरिया है वो सारा युद्ध का मैदान है। ये महाभारत से पहले ही धर्म धरती है, क्योंकि गीता के पहले श्लोक में लिखा है धर्म क्षेत्र है कुरुक्षेत्र, युद्ध से पहले भी धर्म क्षेत्र है ये।
जी जी शर्मा जी, एक बात और मैं आपसे पूछना चाहूँगा, भगवान श्री कृष्ण ने इसी स्थान को महाभारत के युद्ध के लिए क्यों तय किया?
क्योंकि भगवान श्री कृष्ण ये जानते थे कि इतने योद्धा मारे जाएंगे, कोई शव उठाने वाला नहीं होगा।
जी।
क्योंकि कुछ लोग भगवान के अनन्य भगत थे जो दुर्योधन की तरफ थे, लेकिन उनकी मजबूरी थी। लेकिन भगवान ने इन्हीं को देखते हुए इस धर्म धरती को चुना था। ये धर्म धरती है। आज भी हमारे यहाँ प्रक्रिया है, जब कोई मर जाता है ना तो उसका चौथा आपके वहाँ करने के बाद गया जी हरिद्वार लेके जाते हैं फूल।
जी। जी।
अड़तालीस कोस का एरिया, एक सौ छप्पन किलोमीटर के एरिया, हज़ार गांव पड़ते हैं इसमें, हज़ार से भी ज़्यादा। किसी का भी कोई अपनी मर्जी से बेशक ले जाओ, लेकिन जो प्रक्रिया साढ़े पाँच हज़ार वर्ष से चली हुई है, चौथा नहीं होता। सीधा ऐसी बोलते हैं भगवान की, ऐसी ही उसका मोक्ष हो जाता है।
उनकी आत्मिक शांति अब स्वयं हो जाती है।
यहाँ पर किए गए पुण्य कर्म तेरह गुणा तेरह दिन तक फल देते हैं।
जी।
और भगवान ने ये इसीलिए ये धर्म धरती चुनी थी कि जो यहाँ मरे सीधा मोक्ष।
जी।
इसलिए युद्ध कुरुक्षेत्र में ही लड़ा गया था। अगर देखा जाए तो युद्ध राजस्थान में होना चाहिए था।
हाँ, क्योंकि एक तरीके से युद्ध का स्थान बड़ा मैदान बना हुआ तो वही दिखाई देता है।
हाँ। हाँ, तो ये अब ये अड़तालीस एक सौ छप्पन किलोमीटर का जो मैदान था उसमें अब मकानें, दुकानें, ये खेती बाड़ी होती है। ये उसी समय का है।
जी।
ये पेड़ देखने में छोटा तो इसलिए लगता है, कि क्योंकि जब मुगलों का राज था ना, तो इसको पेड़ को कटवा दिया गया था ताकि हिंदू धर्म नष्ट हो जाए, लेकिन लोगों ने आस्था नहीं छोड़ी। ये पेड़ पर भगवान की असीम कृपा रही, पेड़ फिर उगाया। और अब ये देखिए, ये और हो गई तैयार।
जटाएं देखें कहाँ तक आ गई हैं,
आप दस पंद्रह साल पीछे ये एक हो जाएगा पेड़, और आप देखने जब दोबारा आओगे तो लगेगा कि वाकई में ये बहुत प्राचीन पेड़ है। ये बताते हैं यहाँ पर जो स्वामी जी थे ना, तीन पीढ़ी पहले, वो उन्नीस सौ तिरसठ में उनका वो उन्होंने समाधि ले ली थी।
हाँ जी,
उन्होंने बताया था कि जब अंग्रेज़ों का राज था, जब अंग्रेज़ों का राज था तो साइंटिस्ट यहाँ पर भेजे गए थे अमेरिका से
पीछे ही आ जाएगा ना।
जी,
इसकी खोज करने के लिए। उस टाइम स्वामी जी बताते थे कोई अखबार छपता था, उन्होंने बताया कि उस अखबार में टाइटल छपा था कि वाकई में ये साढ़े पाँच हज़ार वर्ष से भी पुराना पेड़ है।
जी।
और इसकी खोज भी मैं बता दूं कि आदि गुरु शंकराचार्य जी ने की थी।
मनीष का प्रोग्राम, मनीष मेरी बात करा दे,
आप देख सकते हैं आदि गुरु शंकराचार्य जी का मंदिर है।
मनीष बोला है मेरी बात करा दे, मनीष
बताते हैं कि बारह सौ साल पहले जब आदि गुरु शंकराचार्य जी यहाँ पर भ्रमण के लिए आए थे तो बैठे इस पेड़ के नीचे उन्होंने मनन चिंतन किया, तो उन्होंने अपनी दिव्य शक्ति से बताया था कि ये वही पेड़ है जिसके नीचे भगवान श्री कृष्ण ने गीता का अमर संदेश इसी पेड़ के नीचे दिया था। तो जैसे उनके गुरु शिष्य जयेंद्र सरस्वती जिनका पीछे अभी इंतकाल हो गया था, उन्होंने जब ये कहीं पढ़ा तो वो वहाँ से पैदल चल के अपने गुरु के उससे आके उन्होंने इस चबूतरे का निर्माण करवाया। और उन्नीस सौ सतासठ में ये जो आप देख सकते हो ये रथ बना हुआ है मार्बल का, उन्होंने अपने गुरु जी की याद में ये बनवाया था। और अपने गुरु जी का मंदिर भी, आदि गुरु शंकराचार्य जी का मंदिर यहाँ पर बनवाया था। उत्तर हरियाणा में एक ही मंदिर है आदि गुरु शंकराचार्य जी का। ये दुनिया दूर दूर से देखने आती है इसी पेड़ को।
जगह में शुद्धि है, जल थल और
यही पेड़ है अमर पेड़, जिसका नाम है अक्षय वट वृक्ष, जिसका कभी क्षय न हो।
पचपन सौ साल पुराना
हाँ, साढ़े पाँच हजार वर्ष से भी पुराना पेड़ है। लो जी,
शर्मा जी, और भी यहाँ पे बहुत सारे ये जो बरगद के पेड़ हैं या फिर सारी इसी की जड़ें हैं, मुख्य वृक्ष ये है।
ये सब इसी की वो है, जड़े हैं। मेन इसका हाँ, मेन यही है, यही है। वैसे तो यहाँ पर पांच पांडव के नाम से जाने जाते हैं ये, एक दो तीन और दो वो पांच, पांच, पांचों वृक्ष पांचों पांडव के नाम से जाते हैं।
पांच, पांचों वृक्ष पांच पांडवों के नाम से जाने जाते हैं। जी, आप कुछ कहना चाहेंगे सर यहाँ के बारे में?
और अभी हमारा जो ये प्रोजेक्ट चल रहा है, आप इधर से देखेंगे, इसको अभी सरकार अच्छा पैसा यहाँ पे लगा रही है।
जी
अभी पिछले सर, कृष्णा सर्किट में 97 करोड़ रुपीज़ आया है को लिए 80 फुट का यहाँ पे विराट स्वरूप श्री कृष्ण भगवान का आएगा, जो एक खुद ही अट्रैक्टिव चीज़ रहेगी।
जी, जी,
आप मेरे सामने बिल्डिंगें देख रहे हैं, यहाँ की अब मेन जो बिल्डिंग रहेगी, मेन रास्ता रहेगा, वो उस गेट पे चला जाएगा।
हाँ जी,
उस गेट से एंट्री होगी, वहीं पे पार्किंग का एरिया होगा, वहीं पे सिक्योरिटी चेकअप होगा।
जी
उसके बाद ये रिसर्च सेंटर बन रहा है, जो बच्चे हैं, जो विद्यार्थी हैं, गीता पे रिसर्च करेंगे।
जी, जी,
आप ये पानी में देख रहे हैं, अभी सीएसआर में एक कॉरपोरेशन ने ये 16 करोड़ रुपए का प्रोजेक्ट लगाकर ये लाइट एंड साउंड शो शुरू करवाया है।
जी सर,
ये लाइट एंड साउंड क्या होता है, ये आपको दिखाई दे रहा है पिलर सा, ये पानी का बैलून बनाता है।
बिल्कुल जी।
पानी के बैलून से यहाँ से फोकस पड़ता है उस पर, उस पर अर्जुन अपने क्वेश्चन कर रहा होता है।
लाइट का
ऐसा ही एक उधर है, तो श्री कृष्ण जी वहाँ उसको बैठ के यानी पानी के बैलून पे खड़े होके उनको ज्ञान देते हैं।
जी। जी।
और वो सामने से जो प्रोजेक्ट इस पर आता है, जो महाभारत के सीन थे, जैसे कोई चरित्र हरण था, ये पांसा पाना खेलते थे, वो इस पे यहाँ पे दिखाया जाता है।
देखा
इसका प्रोजेक्ट ये जो चलता है शाम को छः बजे आफ्टर सनसेट, चालीस मिनट का ये होता है।
जी। रोज चलता है सर?
हाँ, ये यहाँ बिल्कुल रोज़ चलता है।
जी।
मौसम ख़राब हो तब थोड़ी समस्या रहती है, क्योंकि प्रोजेक्टर की लाइटें उस तक नहीं जा पाती।
जी जी। बहुत बहुत धन्यवाद सर हमारे साथ जुड़ने के लिए। आपका शुभ नाम जा, शुभ नाम जानना चाहूँगा सर।
मैं प्रदीप शर्मा हूँ, एक समाज सेवक के रूप में आप मुझे जान सकते हैं। मैं 104 बार ब्लड डोनेट कर चुका हूँ और साथ में मेरी टीम है 300 से 400 लड़के लड़कियों की, जो पूरे कुरुक्षेत्र में, हरियाणा में आसपास जो भी किसी को ब्लड की आवश्यकता होती है तो हमारे पास रिक्वायरमेंट आती है, हम उस पर काम करते हैं।
जी। जी। बहुत बहुत धन्यवाद सर, ऐसे ही समाज हित के लिए आप काम करते रहिएगा।
बिल्कुल, धन्यवाद।
साथ ही इस वट वृक्ष के नीचे एक चबूतरे का निर्माण महाराजा दरभंगा जी ने करवाया था। यहाँ पर महाभारत काल से जुड़ी हुई कई कलाकृतियाँ और प्रमाण देखने को मिलते हैं। ऐसा माना जाता है कि महाभारत युद्ध की दोनों सेनाओं का मध्य स्थान यही था। लेकिन यहाँ पर एक दुविधा यह भी है कि कई सालों से इस बात की भी बहस चल रही है कि असल में गीता की उपदेश स्थली है कहाँ। आपकी राय हमें कमेंट में ज़रूर दीजिएगा। धर्म से जुड़े होने के कारण यह क्षेत्र धर्म क्षेत्र कुरुक्षेत्र कहलाया। आठ कोस कुरुक्षेत्र भूमि कुरुक्षेत्र, करनाल, कैथल, जींद एवं पानीपत पांच जिलों में फैली हुई है। साथियों, यही उम्मीद करूंगा कि यह वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करके आपके चार पांच भाइयों तक शेयर कीजिएगा। फिलहाल मुझे दीजिए इजाज़त, फिर मिलेंगे किसी नए और प्राचीन ऐतिहासिक वीडियो के साथ।